हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में Journal और Ledger की Meaning, उनका Format और उनके बीच में डिफरेंस कैसे क्या क्या है, हम इसे डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Journal क्या होता है? तो Journal ओरिजिनल जो एंट्री होती है उनकी बेसिक बुक है। तो मतलब जो सबसे फर्स्ट टाइम जब हम एंट्री करते हैं और जिस बुक में करते हैं that is journal. So it is a book of original entry. यहाँ पे हम क्या करते हैं, transactions जो भी हमारे बिजनेस में हो रही हैं उनको हम रिकॉर्ड करेंगे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, मतलब जैसे जैसे वो होती जाएंगी वैसे वैसे रिकॉर्ड करते जाएंगे। 1 2 3 4 5 क्रोनोलॉजिकली हम उसको रिकॉर्ड करते जाएंगे। ठीक है, देखिए आपको Accounting में हमने पहले ही डिस्कस कर रखा, आपको पता है ये चीज़ कि Accounting स्टार्ट कहाँ से होती है, जहाँ पे हम पहले फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन को आइडेंटिफाई करते हैं। अब उसके बाद हम क्या करने वाले हैं, उसको रिकॉर्ड करने वाले हैं। तो रिकॉर्ड कहाँ करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे हम बुक्स में, और किस बेसिस पे करेंगे, डबल Accounting सिस्टम के बेसिस पे, जो कि हमने अभी देखा कि डबल अकाउंट, डबल Accounting सिस्टम क्या होता है। सो, अब वहाँ पे जब हम रिकॉर्डिंग करने जा रहे हैं तो जिन बुक्स में रिकॉर्ड कर रहे हैं that is my Journal, और ये सबसे फर्स्ट टाइम उस ट्रांजेक्शन की रिकॉर्डिंग कहाँ हो रही है, इसी बुक में। तो ये एंट्री की ओरिजिनल बुक कही जाती है। ठीक है, तो जैसे जैसे ट्रांजेक्शन होती जाएंगी वैसे वैसे इसकी रिकॉर्डिंग होती जाएगी। जब एक बार हमारी transactions पूरी रिकॉर्ड हो जाती हैं इस बुक में, तो उसके बाद हम क्या करते हैं, उसको जो रिस्पेक्टिव Accounts होता है वहाँ पे पोस्ट कर देते हैं और रिस्पेक्टिव Accounts Ledger में जाता है। ठीक है, तो ये हमारे सामने Journal का पूरा Format है। तो डेट हो गया, पर्टिकुलर हो गया, Ledger फोलियो नंबर हो गया, डेबिट अमाउंट का और credit अमाउंट का। तो लास्ट के ये जो दोनों हैं डेबिट एंड credit, ये अमाउंट का कॉलम है। यहाँ पे डेबिट का अमाउंट, यहाँ पे credit का अमाउंट लिखेंगे। यहाँ पे डेट, पर्टिकुलर, Ledger फोलियो। अब जब हम एंट्री करते हैं, है ना, जब हम जनरल एंट्री लिखते हैं उस टाइम पे हम Ledger फोलियो नंबर नहीं डालते हैं, लेकिन जब हम Ledger क्रिएट कर लेते हैं तो पर्टिकुलर एंट्री का Ledger किस पेज नंबर पे है, हमने Ledger बुक जहाँ पे बनाई होगी वहाँ पे वो इस पर्टिकुलर एंट्री का Ledger किस पेज नंबर पे खुला हुआ, वहाँ वो पेज नंबर हम यहाँ पे वहाँ से उठा के ये पेज नंबर यहाँ हम मेंशन कर देते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पे मैंने परचेज अकाउंट लिखा है, purchase account debit to cash लिखा है, तो इस केस में परचेज का Ledger नंबर किस पेज में होगा वो इस टाइम एंट्री के टाइम तो नहीं पता होगा, तो एंट्री के टाइम Ledger फोलियो नंबर नहीं पड़ता है। जब Ledger क्रिएट हो जाएगा वहाँ मैंने परचेज का मान लीजिए 8वें नंबर पे, 9th पेज नंबर पे वो है, तो वहाँ पे मैं 9th पे अगर है तो मैं यहाँ पे आके नाइन, Ledger फोलियो नंबर 9th लिख दूंगी। तो ये Ledger फोलियो नंबर होता है। तो डेट हो गया, पर्टिकुलर हो गया, Ledger फोलियो और अमाउंट का डेबिट एंड credit. और आपको ये चीज़ पता है कि डबल Accounting सिस्टम में हर transactions के दो अप्रोच होंगे। ठीक है, और एक चीज़ अगर चीज़ आ रही तो जाएगी भी, देगा कोई तो लेगा भी कोई। तो बेसिकली डेबिट और credit दोनों अकाउंट होंगे और दोनों अकाउंट सेम होंगे। डेबिट और credit का बैलेंस इक्वल होना चाहिए, यही तो हमारा डबल Accounting सिस्टम कहता है। तो ये हमारा Journal का, अ, पूरा Format हो गया।
फॉर एग्जांपल, एक एग्जांपल के, अ, से हम इस पूरे उसको देखेंगे कि कैसे जनरल एंट्री होगी। तो good purchase on credit for rupees fifty thousand from Messrs Govind traders on December twenty four two thousand twenty one involves only two accounts. अब ये तो इसका आंसर हम शुरू करेंगे। पहले हम इसे समझ लेते हैं कि गुड्स परचेज किया गया है मैस-, मैसर्स गोविंद ट्रेडर्स, ठीक है, गोविंद ट्रेडर्स जो एक व्यापारी थे उनसे पचास हज़ार रुपये का credit पे गुड्स परचेज किया गया। कब किया गया? चौबीस दिसंबर को किया गया। अब हमने डबल accounting सिस्टम में सीखा है कि एंट्री करते कैसे हैं। हम क्या करेंगे, किसी भी ट्रांजेक्शन, अब ये एक ट्रांजेक्शन हो गई जहाँ पे परचेज किया गया है गोविंद ट्रेडर से credit पे, तो हम ने क्या सीखा कि हर ट्रांजेक्शन, कोई भी ट्रांजेक्शन है, पहले हमें क्लासीफाई क्या करना है कि किस अकाउंट का है। तो अगर हम ट्रेडिशनल, अ, रूल से देखते हैं तो वही हम उसी के बेसिस पे अगर यहाँ पे देखते हैं तो हमें क्या करना है, पहले देखो कौन-कौन से अकाउंट है इस ट्रांजेक्शन में। अब गुड्स परचेज हो रहे हैं तो परचेज क्या हो गया, परचेज क्या, अ, एक्सपेंस है, इनकम है, क्या है? तो बट ऑब्वियसली बात परचेज क्या है, खर्चा है, एक्सपेंस हो रहा है। तो जब खर्चा होता है वो किस अकाउंट को बिलोंग करता है, वो बिलोंग करता है Nominal अकाउंट को, है ना। तो परचेज किसको रिलेट कर गया, Nominal अकाउंट। अब ये जो परचेज हुआ है वो किससे किया गया है, गोविंद ट्रेडर से किया गया। तो दूसरा जो अकाउंट मेन होने वाला है, एक तो परचेज किया और प-, एक, एक ट्रांजैक्शन का अप्रोच हो गया परचेज करना, दूसरा किससे, तो दूसरा हमने गोविंद से परचेज किया है। तो सेकंड जो है गोविंद ट्रेडर। अब गोविंद ट्रेडर नाम है यहाँ पे, है ना, तो ये कौन सा अकाउंट होगा, Personal, Real या Nominal? तो ये हो गया Personal अकाउंट, ठीक है। अब हमें दो अकाउंट्स क्लियर हो गए, Nominal क्लियर हो गया, Personal अकाउंट क्लियर हो गया। इस ट्रांजेक्शन में दो ही अकाउंट्स हैं। अब कैसे ट्रीटमेंट करना है, तो हमने Nominal अकाउंट का क्या सीखा हुआ कि एक्सपेंसेस और लॉसेस को डेबिट करना है। तो परचेज एक एक्सपेंस है, हमने परचेज किया है, है ना, तो परचेज को क्या करना होगा, हमें डेबिट करना होगा। तो परचेज अकाउंट डेबिट हो गया। कितने से परचेज होगा, पचास हज़ार से। अब क्या करना है, credit कैसे करें, गुड्स करें, गोविंद ट्रेडर कैसे करें, तो हमारा क्या करना होगा, सेकेंड एक ट्रांजेक्शन परचेज करके गुड्स परचेज किया तो हमारे यहाँ पे आ गया। तो दूसरा एस्पेक्ट इसका क्या होगा कि इससे परचेज किया है वो पैसे कहीं जाएँगे, तो गोविंद ट्रेडर को जाने थे, पर चूंकि हमने credit किया हुआ है तो गोविंद ट्रेडर खड़े हो गए। और अब ये है Personal अकाउंट। तो Personal अकाउंट क्या कहता है, debit the receiver credit the giver. तो हमें जो, जो दे रहा हो उसको credit करना होता है। गोविंद ट्रेडर क्या कर रहे हैं, दे रहे हैं या रिसीव कर रहे हैं? तो गोविंद ट्रेडर ने हमें गुड्स दिया है तो वो क्या हो गए, गिवर हो गए। तो credit the giver होगा। तो गोविंद ट्रेडर्स को हमें क्या करना होगा, credit करना होगा। तो purchase account debit to Govind traders, और दोनों में डेबिट और credit में दोनों में अमाउंट कितना जाएगा, फिफ्टी थाउजेंड। अब इसके format में अगर हम देखेंगे तो कैसे एंट्री करते हैं, तो पहले यहाँ पे ही देख लीजिए, दो अकाउंट्स हो गए, एक हमारा परचेज अकाउंट, एक हमारा Govind trader account. Govind trader हमारे कौन हो गए, क्रेडिटर कहलाएँगे, देने वाले, पैसा यही दे रहे हैं, सॉरी गुड्स यही दे रहे हैं ना, और ये हमारी लाइबिलिटी बन के आएँगे। तो गोविंद ट्रेडर क्रेडिटर हो गया, और परचेज हमने गुड्स का किया है तो वो हमारे लिए दूसरा अकाउंट हो गया। अब Journal में इसकी एंट्री कैसे हो जाएगी, देखिए डेट के कॉलम में हमने 24 दिसंबर डाल दिया। अब पर्टिकुलर में हमने एंट्री की, purchase account debit to Govind trader account. क्यों परचेज को डेबिट किया हमें पता है, क्योंकि ये एक Nominal अकाउंट है। गोविंद ट्रेडर को credit क्यों किया, क्योंकि ये एक Personal अकाउंट को बिलोंग करता है, Personal में गिवर को हमको credit करना होता है, तो ये गुड्स दे रहे हैं, है ना, तो इनको इन, इनके यहाँ से ही गुड्स हमने खरीदा है, तो इन्होंने गुड्स दिया है, ये गिवर है, तो गिवर को हमको credit करना, तो हमने कर दिया। अब Ledger फोलियो नंबर यहाँ नहीं अभी पड़ेगा। अब अमाउंट में डेबिट और credit में सेम अमाउंट जाना है, तो 50,000 डेबिट 50,000 credit. अब नीचे हमने नरेशन लिख दिया कि being purchase of goods in trades from Govind trader, हमने इनसे परचेज किया। ये पूरी एक Journal एंट्री होगी। ऐसे बहुत सारी ट्रांजेक्शन है। अगर यही परचेज हमने कैश किया होता तब क्या हो जाता, परचेज तो हमारा कौन सा अकाउंट हो जाता, परचेज तो हमारा अगेन Nominal अकाउंट्स, पर कैश क्या है, कैश हमारी एसेट्स है, और एसेट्स कौन सा अकाउंट हो जाता है, हमारी Real अकाउंट हो जाती है, राइट। तो एसेट्स हमारी Real अकाउंट हो गई, तो क्या हो जाएगा हमारा ट्रीटमेंट, क्या हो जाएगा हमारा, आपका हो जाएगा परचेज अकाउंट डेबिट, और एसेट्स में हम क्या करते हैं, Real एसेट्स हमारा Real अकाउंट है, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, कैश, कैश क्या हो जाएगा हमारा, credit हो जाएगा, है ना। इस हिसाब से purchase account debit to cash हो जाएगा। फिर अब हम नेक्स्ट देखते हैं Ledger क्या होता है। तो the principal book of accounting system, ये पूरे accounting सिस्टम की प्रिंसिपल बुक है, क्योंकि पूरा जो, अ, आपका Trial Balance बनने वाला है, फाइनल अकाउंट तैयार होने वाला है, वो सब किसके बेसिस पे होने वाला है, Ledger के बेसिस पे। तो Ledger का बेस क्या था आपका, Journal एंट्री, ठीक है। तो ये प्रिंसिपल बुक हो गया। यहाँ पे हम क्या करते हैं, डिफरेंट Accounts, इस, इस जो एक वो Ledger होता है उसमें हम अलग-अलग Accounts ओपन करते हैं, है ना। परचेज का अलग अकाउंट हो गया, सेल्स का अलग हो गया, गोविंद ट्रेडर्स का अलग अकाउंट हो जाता, कैश का अलग अकाउंट हो जाता। तो हम बहुत तरह के Accounts यहाँ ओपन करते हैं Ledger में, क्योंकि Ledger है क्या, क्लासिफिकेशन है। क्लासिफिकेशन स्टेज में हम क्या करते हैं, सेम नेचर वाले आइटम्स की ग्रुपिंग कर देते हैं, उसी को हम Ledger क्रिएट करना कह रहे हैं। तो where transaction related to that accounts are recorded, तो हम अलग अलग अकाउंट खोलेंगे और उस अकाउंट से रिलेटेड transactions को वहाँ पे रिकॉर्ड कर देंगे, राइट। तो अब ये जो Ledger होता है ये एक बाउंड रजिस्टर भी हो सकता है, है ना, ये एक सेपरेट शीट भी हो सकती है, कोई कार्ड्स के फॉर्म में भी हो सकता है, ये बाइंडिंग फॉर्म में लूज लीफ भी हो सकती है। मतलब Ledger के जो कागज है किस फॉर्म में रखा रहेगा, एक रजिस्टर होगा या तो किसी फॉर्म में भी हो सकता है, ठीक है। कागज़ हो, कार्ड हो, लूज लीफ हो, उसको बाइंड किया गया हो, या पूरा रजिस्टर ही हो, तो कैसा भी हो सकता है, ठीक है। और इसमें क्या होता है, हर एक अकाउंट को हम ओपन करते हैं, और जब हम अकाउंट ओपन करते हैं तो कोशिश ये किया जाता है कि हर एक फ्रेश अकाउंट नए पेज से ओपन हो जाए, ठीक है। अब Ledger का format क्या होता है, वहाँ हमने Journal का format देखा, यहाँ Ledger का format देखते हैं। तो Ledger के format में सबसे ऊपर क्या होगा, नेम ऑफ द अकाउंट। अब आप परचेज अकाउंट खोल रहे हैं, Ledger अकाउंट किसका है, तो एक नेम अकाउंट का नाम होना चाहिए। ये परचेज अकाउंट है, ये सेल्स अकाउंट है, ये कैश अकाउंट है, ये बैंक अकाउंट है, है ना। तो ये अकाउंट कौन सा है, तो यहाँ पे नेम ऑफ द अकाउंट, यहाँ पे अकाउंट का नाम हो जाता है। क्लियर है। तो यहाँ पे अकाउंट का नाम हो गया। अब उसके बाद इसके देखिए चार चार के आठ कॉलम हो गए, तो चार कॉलम जो है डेबिट साइड का, चार कॉलम credit साइड का। तो डेबिट लेफ्ट हैंड साइड पे डेबिट कॉलम आए, डेट लिखा, पर्टिकुलर लिखा, Journal फोलियो नंबर लिखा, अमाउंट लिखा। तो यहाँ पे जो अमाउंट लिखेगा डेबिट का, और इधर आपका क्या आ गया, डेट लिखा, पर्टिकुलर लिखा, जनरल फोलियो लिखा और अमाउंट लिखा क्रेडिट का, है ना। अब जैसे हम एग्जांपल लेते हैं, जैसे हमने अभी एंट्री जो की purchase account debit to Govind traders. अब हमने यहाँ क्या खोला, परचेज अकाउंट खोला। तो जब ऊपर परचेज अकाउंट खोला तो अब परचेज तो ऊपर नाम ही खुल गया। अब जिसका नाम मेरा ही, जैसे कि मान लीजिए कि मैं अपने अपना बिजनेस खोल रही हूँ, मैं अपना अपने यहाँ बुक खोली हूँ, बुक लिखी हूँ, तो मैं अपने में थोड़ा अपना नाम लिख के थोड़ी ना करूँगी कि मैंने अपने आप को पाँच सौ रुपया दिया, ऐसे तो कभी नहीं करूँगी। तो जिस अकाउंट का आप खोल रहे हैं, जिसका नाम ऊपर लिखा है, उसका तो नाम इस पूरी एंट्री में कहीं नहीं लिखा जाएगा। यहाँ पर जब हम पोस्टिंग करेंगे तो यहाँ उसका नाम नहीं लिखेंगे। अगर मैंने ऊपर परचेज अकाउंट लिख दिया तो अब पूरे यहाँ डेबिट या क्रेडिट में कहीं भी परचेज नहीं लिखा जाएगा, क्योंकि ऊपर परचेज का हो गया। मैं अपने ही अपना नाम तो नहीं लिखूंगी, तो परचेज जिसका नाम ऊपर अकाउंट में होगा वो नीचे नहीं लिखा जाएगा। तो एंट्री क्या आती है, purchase account debit to Govind trader. तो क्या हो गया, ऊपर हो गया परचेज अकाउंट। अब गोविंद ट्रेडर की एंट्री करनी होगी। इस, इस Ledger में हम किसका लिखेंगे, गोविंद ट्रेडर को। अब गोविंद ट्रेडर डेबिट साइड लिखें तो क्रेडिट साइड लिखें, तो परचेज अकाउंट हो गए तो टू गोविंद ट्रेडर है, तो टू गोविंद ट्रेडर की साइड आ जाएगा आपका डेबिट साइड में टू गोविंद ट्रेडर आ जाएगा, है ना। अब यहीं पे अपोजिट करते हैं, हमने यहाँ पे लिखा गोविंद ट्रेडर का अकाउंट। अब जब हमने गोविंद ट्रेडर का अकाउंट लिख दिया तब तक हम क्या करेंगे, तब हमको क्या करना होगा, गोविंद ट्रेडर का तो नाम, नाम नहीं लिखेंगे, हम उसके ऊपर वाला दूसरा अप्रोच लिखेंगे। एंट्री क्या थी, purchase account debit to Govind trader. अब गोविंद ट्रेडर का अकाउंट खुला पड़ा है तो हमको एंट्री किसकी लिखनी पड़ेगी, परचेज की। तो हम क्या करेंगे, बाई परचेज लिख देंगे। तो गोविंद ट्रेडर में क्या लिखा जाएगा, बाई परचेज, क्रेडिट साइड में लिखा जाएगा बाई परचेज फिफ्टी थाउजेंड। और अगर परचेज का Ledger होगा तो क्या लिखा जाएगा, to Govind trader fifty thousand. तो to Govind trader debit side में लिखा जाएगा और बाई परचेज क्रेडिट साइड में लिखा जाएगा। इस तरह से हम हर एंट्री का अकाउंट Ledger खोलते हैं और इस तरह से Ledger में पोस्टिंग कर देते हैं, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं Journal और Ledger में किस बेसिस पर हम कंपैरिजन करें, ठीक है। इन दोनों के बीच में डिफरेंस कभी-कभी पूछ लेते हैं। तो देखिए Journal क्या होता है, फर्स्ट एंट्री की बुक है, ओरिजिनल एंट्री किस में की जाती है, Journal में। वहीं Ledger क्या है, सेकेंड एंट्री की बुक है। आप जो Journal में बनाए उसी से आपने दूसरी जगह जो एंट्री की वो Ledger बना। फिर दूसरा क्या हो गया, Journal क्या है, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में होता है, मतलब जैसे जैसे ट्रांजैक्शन होते जाएंगे वैसे वैसे हम Journal लिखते जाएंगे। अच्छा एक और चीज़, Ledger जो होता है आपका, Ledger में आपने देखा होगा जनरल फोलियो नंबर लिखा था। तो जनरल फोलियो नंबर में हम क्या लिखते हैं कि पर्टिकुलर ये जो Ledger खुला है इसका जनरल फोलियो, जहाँ जनरल एंट्री की गई वो कौन सा नंबर होगा, वहाँ से ये नंबर हम Ledger फोलियो में लिखते हैं। तो Ledger फोलियो में जनरल फोलियो का, जनरल फोलियो में Ledger फोलियो का नंबर लिखते हैं, जिससे हम चेक कर पाएँ कि ये Ledger किस, इसकी एंट्री कहाँ हमें मिलेगी, और एंट्री से हम ये देख पाएँ कि इसका Ledger कहाँ मिलेगा। इस हिसाब से इसका format बनाया गया। तो अब देखिए Journal क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में हो गया और जो Ledger होता है वो किस में हो गया, एनालिटिकल रिकॉर्ड। मतलब हम इसको एनालिसिस करके अकाउंट खोलते हैं ना, ये कोई ऐसा नहीं कि पहले जो ट्रांजैक्शन हो गया उसका अकाउंट खुल गया, ऐसा नहीं हो गया है, ठीक है। नेक्स्ट हो गया हमारा Journal क्या है, बुक ऑफ सोर्स एंट्री, मतलब बेसिकली जो ट्रांजैक्शन हुई और प्रॉम्प्ट एंट्री यहीं हुई। तो कुछ भी, कोई भी आपको फाइनल अकाउंट की कोई भी कोई भी देखना हो कि कहाँ पे ये एंट्री पास हुई है या आपको डेबिट में लिखा है या credit में, उसका सोर्स एंट्री, उसको वेरीफाई करने के लिए आपको कहाँ पहुँचना पड़ेगा, Journal. तो Journal सोर्स एंट्री, कोई भी ट्रांजेक्शन का कोई भी आप ट्रीटमेंट करके बैठे हैं उसकी बेसिक एंट्री आपको कहाँ मिलेगी, Journal में, ठीक है। इसी वजह से Journal की ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है रैदर देन Ledger. अगर लीगल एविडेंस की ज़रूरत पड़ती है तो आपके Journal, आपके बुक्स ऑफ अकाउंट मंगाए जाते हैं, जहाँ पे आपने Journal एंट्री की है, डे बुक आपके मंगाए जाते हैं, ना कि Ledger posting का अकाउंट मंगाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट और डिफरेंस हम करते हैं, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, Journal में जो होता है, जो transactions होता है वो हम, अ, transaction is basis of classification of data within the journal. तो हम Journal में ट्रांजैक्शन के बेसिस पे डेटा को क्लासीफाई करते हैं कि कौन कौन सा ट्रांजैक्शन हुआ, उस बेसिस पे हम क्लासीफाई करके एंट्री करते हैं। और Ledger में हम क्या करते हैं, अकाउंट के बेसिस पे क्लासिफिकेशन करते हैं, purchase account, Govind trader account, cash account, bank account, हाँ, अकाउंट के बेसिस में डेटा को क्लासीफाई किया जाता है, ठीक है। और हम, अ, बेसिस देखें डिफरेंस का, तो process of recording journal is called journalizing. तो जब Journal एंट्री पास की जाती है Journal में, जब बुक्स ऑफ अकाउंट में हम Journal एंट्री पास कर रहे हैं, लिख रहे हैं, ये जो एंट्री हमने बनाई purchase account debit to, uh, Govind traders, तो ये Journal एंट्री हो गई, कहलाएगी, Journal बुक में Journal एंट्री हो गई। तो इस तरह से एंट्री लिखने को क्या कहेंगे, journalizing, ठीक है। Process of recording in the journal, journal में जब आप एंट्री लिखाते हैं, उसको रिकॉर्ड करते हैं, ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करते हैं, तो उस, उस प्रोसेस को कहेंगे journalizing करना। और जब हम Ledger में यही काम करेंगे, Ledger में अकाउंट खोल के जब हम रिकॉर्ड करेंगे, उसको कहेंगे Ledger में पोस्टिंग करना, ठीक है। तो ये हमने Journal और Ledger के डिफरेंस देख लिए। आई होप आपको Journal और Ledger का मीनिंग क्लियर हुआ होगा। Wish you all the best, thank you so much.